क्या आप जानते हैं रोहित शर्मा और विराट कोहली को IPL 2022 के लिए कितने पैसे मिल रहे हैं? जवाब है करोड़ों रुपए। रोहित शर्मा को मुंबई इंडियंस इस सीज़न के लिए 16 करोड़ रुपए दे रही है, तो वहीं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने विराट कोहली को 15 करोड़ रुपए में रिटेन किया है। आज के समय में करोड़ों में खेल रहे इन खिलाड़ियों ने आज से 15 साल पहले अपनी कीमत देखकर ये सोचा भी नहीं होगा कि एक दिन इनके ऊपर इतने पैसों की बारिश होगी। तो कितनी थी इन खिलाड़ियों की पहली IPL सैलरी, चलिए आपको बताते हैं। साल 2008 में जब इंडियन प्रीमियर लीग का पहला ऑक्शन हुआ था, तब रोहित शर्मा उस नीलामी में सिर्फ एक कैप्ड प्लेयर की हैसियत से शामिल हुए थे। वो आज की तरह नामचीन नहीं बल्कि क्रिकेट जगत में महज एक उभरते हुए स्टार थे। ऐसे में जाहिर है कि नीलामी में जो बोली रोहित शर्मा की लगी होगी वो भी उनके तब के प्रदर्शन को देखते हुए ही लगी होगी। 2008 के पहले मेगा ऑक्शन में रोहित को डेक्कन चार्जर्स फ्रेंचाइजी ने 3 करोड़ रुपए की बोली लगाकर खुद से जोड़ा था। अब बारी आती है विराट कोहली की। उनकी पहली IPL सैलरी आखिर कितनी थी? तो इस सवाल का जवाब है मात्र 12 लाख रुपए। जी हाँ, हमें बताने में कोई गलती नहीं हो रही है और ना आपके समझने में। आपने जो सुना बिल्कुल सही सुना। विराट कोहली को अपनी पहली IPL सैलरी के तौर पर सिर्फ 12 लाख रुपए ही मिले थे, जिसे अदा कर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने साल 2008 में इंडियन प्रीमियर लीग की पहली नीलामी में उन्हें खरीदा था।